एपिसोड नंबर 146 की स्टार्टिंग होती है और फूजिन चेन मन में कह रहा होता है, वो उसे इतने प्यार से बुला रहा है। और फिर शेन कहता है, दोपहर हो चुकी है, वो अभी तक क्यों सो रही है? खो मैं जाकर उसकी जांच करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि वो बीमार ना हो। फिर फूजिन चेन गुस्से से उससे कहता है, उसने मेरी रात भर देखभाल करी, इसलिए वो थक चुकी है तो उसे जाकर मत जगाओ। शेन उसे इतना गुस्से में देख कहता है हाँ ठीक है। और फिर वो मन में कहने लगता है कि ये आंखें वो मुझसे कह रही है कि उससे दूर रहो। वो बिल्कुल उस वफादार कुत्ते की तरह है जो दरवाजे पर ड्यूटी देता है। और वहीं टेंट के अंदर यान कांपते हुए मन में कह रही होती है फूजिन चेन सच में एक राक्षस है। और क्या इस रेगिस्तान के वातावरण ने उसे उत्तेजित कर दिया है? अरे नहीं, मेरी पीठ बहुत ही ज्यादा दर्द हो रही है। और फिर फूजिन चेन टेंट के अंदर आकर यान से कहता है, ये लो यान, इसे खा लो, कल रात तुमने मेरी बहुत ही ज्यादा देखभाल की है और तुम बहुत ही ज्यादा थक चुकी होंगी, है ना, और तुम भूखी भी होंगी। और फिर यान कहती है हाँ। और फिर वो उसे टेस्ट करती है और कहती है, इसका स्वाद तो बहुत ही ज्यादा बेकार है, ये क्या है? फिर फूजिन चेन कहता है, ये शैन द्वारा चुने गए फ्रूट्स है। फिर यान कहती है, इसका स्वाद तो सच में बहुत ही ज्यादा बेकार है, मैं अब इसे और नहीं खाना चाहती। और वहीं फूजिन चेन उसे इस तरह देख मन में कहने लगता है, निश्चित रूप से उन दोनों के बीच में ऐसा कुछ हुआ है जिससे वो दोनों एक दूसरे के बहुत ही ज्यादा करीब आ चुके हैं, वो भी सिर्फ एक रात में। नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं कि उन दोनों ने एक साथ रात बिताई। फिर तभी फूजिन चेन यान के ऊपर कूद जाता है और यान चिल्लाते हुए कहती है, आ फूजिन चेन, तुम ये क्या कर रहे हो? फूजिन चेन कहता है, हालांकि फलों का स्वाद कड़वा होता है लेकिन फिर भी पोषण के लिए हमें उसे खाना पड़ता है, ये फलों को मेरे द्वारा खाया गया है। और फिर यान कहती है, हाँ ठीक है, मैं सरेंडर करती हूँ। फिर फूजिन चेन कहता है, बस बहुत हो गया। और यान उसकी ये बात सुन हैरानी से कहती है, हम्म। फिर फूजिन चेन कहता है, मैं तुम्हारे साथ ये सब कर कर संतुष्ट नहीं हो सकता, चाहे तुम कितनी भी बार करो, इसीलिए तुम सिर्फ मुझे देख सकती हो और तुम सिर्फ मेरी हो और किसी की नहीं। और वहीं यान मन में कहने लगती है, फूजिन चेन क्या वो एक बच्चे की तरह बर्ताव कर रहा है? और फिर यान स्माइल करती है और फूजिन चेन को गले लगाते हुए कहती है, फूजिन चेन, ऐसा कहा जाता है कि प्यार में एक व्यक्ति एक बच्चे की तरह बर्ताव करता है और यहाँ तक कि तुम भी एक बच्चे की तरह बर्ताव कर रहे हो। और क्या वैसे फूजिन चेन, क्या तुम एक डेट चाहते हो? उसकी ये बात सुन फूजिन चेन हैरानी से कहता है, क्या एक डेट? और वहीं यान मन में कहने लगती है, कुत्ते को समुद्र तट पर घूमना अच्छा लगता है। फिर फूजिन चेन कहता है, यान यान, और यान हैरानी से कहती है, हम्म। और फिर फूजिन चेन गुस्से से कहता है, यान तुम क्या सोच रही थी? तब यान हिचकिचाते हुए कहती है, मैं तो बस अपनी एक डेट के बारे में सोच रही थी, और वैसे भी फूजिन चेन हमारे पास पर्याप्त पानी और खाना है, इसीलिए राहत कर्मी द्वारा ढूंढे जाने से पहले हम लोग नहीं मरेंगे। तो चलो फूजिन चेन, हम इसे अपनी एक डेट समझते हैं। और इस द्वीप पर घूमने के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? गाइस, इसी के साथ एपिसोड नंबर 146 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।